मृगणवत्तु प्राप्सी का सुगस नान्तन अनुभव सिद्धमान नाव जाराध्य युगल सरकार एक। महाभाव रस निमग्न श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार, विष्णुहरि डालमिया। भगवत प्राप्ति का सुगम और अनुभव सिद्ध मार्ग। प्रस्तावना मुझे कुछ समय पूर्व पूज्य श्री ताऊजी श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार के प्रवचन की एक ऑडियो कैसेट प्राप्त हुई थी, जो भगवत शरणागति के संबंध में थी। इस कैसेट को सुनकर मेरे हृदय में ये भाव प्रस्फुटित हुआ कि भगवत प्राप्ति का कितना सीधा और सरल मार्ग पूज्य श्री ताऊजी द्वारा बताया जा रहा है, जिसे अधिक से अधिक लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए, जिससे वे आध्यात्मिक जगत मार्ग पर चलने में लाभान्वित हो सकें। सबको ये विदित है कि पूज्य श्री ताऊजी, पूज्य श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार इस युग के आध्यात्मिक महाविभूति रहे हैं। इस दृष्टि से मैंने इसे प्रकाशित करवाया है। आशा है लोगों को इससे कुछ दिशा निर्देश प्राप्त होंगे, जो उन्हें प्रभु की ओर अग्रसर करने में सहायक सिद्ध होंगे। विष्णुहरि डालमिया। शरणागति नित्य लीलालीन श्रद्धेय भाई जी श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार। शरणागति में इस बात का विचार नहीं किया जाता है कि शरणागत होने वाला किस प्रकार का साधक है। उसमें तो केवल एक ही बात देखी जाती है कि वह भगवान के शरणागत संपूर्ण रूप से होना चाहता है या नहीं। भगवान की शरणागति के लिए, भगवान के प्रति आत्मसमर्पण के लिए यह आवश्यक नहीं है कि उसमें अमुक अमुक प्रकार के बाहरी गुण होने चाहिए। जिसमें बाहरी गुण हो केवल वही भगवान को शरणागति प्राप्त कर सकता है, ऐसी बात नहीं है। कैसा भी हो, किसी श्रेणी का हो, किसी वर्ग का हो, किसी वर्ण का हो, किसी जाति देश का हो, उसने पहले कुछ भी किया हो, उसकी अब तक की जीवनचर्या कैसी भी रही हो, इस समय वर्तमान में वह यदि सचमुच अपने दैन्य का अनुभव करता हुआ, अपनी दीनता, अपनी साधनहीनता, अपने मन की मलिनता, अपनी सब प्रकार की अयोग्यता, अपनी आसक्ति, इन सब का अनुभव करता हुआ जो सर्वसमर्थ, परम सुहृदु, अकारण स्नेह करने वाले भगवान के श्री चरणों में अपने को डाल देता है बिना किसी शर्त के, केवल भगवान की कृपा के भरोसे, अपने साधन के भरोसे नहीं तथा अपनी शक्ति और अपनी योग्यता के भरोसे नहीं, अपने किसी पुरुषार्थ के बल के भरोसे नहीं, अपने किसी धर्म कर्म के भरोसे नहीं, केवल भगवान की कृपा के भरोसे, विश्वासपूर्वक उस कृपा पर आस्था करके अपने को जो भगवान के श्री चरणों में डाल देता है, तब भगवान यह नहीं देखते कि यह पहले कैसा था, ये किस जाति का है, किस धर्म का है, इसके अब तक के आचरण कैसे हैं, ये सब भगवान नहीं देखते हैं। बस सन्मुख होई जीव मोही जबही, जन्म कोटि अधनासति बही कोटि विप्र बद लागही जाहु, आए सरन तजु नहीं ताहयु, रांचनमा शून्य सु शून्य द चार माइनस दो एक आठ। भगवान कहते हैं कि जिसको करोड़ों ब्राह्मणों की हत्या का पाप लगा हो उसका भी शरण में आने पर मैं त्याग नहीं करता, तजू नहीं ताहयु। इसलिए भगवान की शरणागति के लिए केवल भगवान की कृपा पर विश्वास ही परम और चरम साधन है। भगवान की कृपा पर विश्वास और अपने दैन्य का ठीक परिचय, सब तरह से सब प्रकार से अपनी दीनता का, अपनी हीनता का पूर्ण परिचय, पूर्ण ज्ञान और भगवान की अहेतुकों कृपा में पूर्ण विश्वास, बस शरणागति का यही साधन है। इस प्रकार जो भगवान की शरण में जाते हैं फिर भगवान उनको कुछ नहीं कहते हैं।
वे अपनी शरण में रख करके पवित्र कर लेते हैं, पावन कर लेते हैं। अब तक जो बात हुई वह हम सरीखे लोगों की बात हुई जिनमें कोई बल नहीं है। परंतु कुछ भक्तों का बड़ा सुंदर कहना है कि हम जिस धाम में भगवान को विराजित करना चाहते हैं, हम जिस मंदिर में भगवान की प्रतिष्ठा करना चाहते हैं, हम जहां भगवान को बुलाकर बसाना चाहते हैं वो स्थान गंदा क्यों रहे? यद्यपि गंदगी वे साफ कर देते हैं, ये तो उनकी कृपा है। परंतु क्या हम किसी गंदी चीज को लेकर अपने परम प्रेमास्पद प्रियतम प्रभु को ग्रहण करने के लिए उनसे कहें? यद्यपि वे इसे कृपापूर्वक ग्रहण कर लेंगे परंतु यह उचित नहीं है। भगवान जो परम मंगलमय हैं, परम कल्याणमय हैं, परम पवित्र हैं, उन भगवान के सामने जाकर हम उनसे कहें कि हम गंदगी से भरे हैं, आप हमें ग्रहण कर लीजिए। यद्यपि वे ग्रहण कर लेंगे परंतु यह उचित नहीं है, इसलिए क्या करें? भगवान की कृपा यहाँ भी कार्य करती है। उनकी कृपा के बल पर हम अपने को विशुद्ध करें। यह विशुद्धि भी शरणागति का ही एक अंग है। यह विशुद्धि का यह है, शरणागत शरण में जाने वालों के लिए तीन बातों की आवश्यकता होती है। प्रथम बात, शरण्य भगवान के अतिरिक्त दूसरे किसी में भी शरण्यता का भाव न होना। किसी अन्य प्राणी में, पदार्थ में, देवता में, साधन में अथवा किसी अन्य में भी शरण्यता का भाव न होना। भगवान के सिवाय और कहीं भी मुझे शरण मिल सकती है, इस प्रकार की भावना का न रहना। इसी का नाम है भजते मामनन्यभा, गीता नौ बटा तीस, माम अनन्यभा भजते। दूसरे को हिस्सा न दे। भगवान के सिवाय दूसरा कोई शरण देने वाला है, इस प्रकार की कल्पना मन में न रहे। कोई साधन, कोई देवता, कोई इष्ट या अन्य कोई भी चीज मन में न रहे। दूसरी बात, भगवान की शरण्यता में पूरा विश्वास हो कि भगवान जब शरण में ले लेंगे तब हमारे लिए कोई चिंता या कोई भय नहीं रह जाएगा। अगर मन में ये चिंता और भय है कि शरण तो होते हैं परंतु कुछ और करना पड़ेगा, बिना कुछ किए कैसे काम चलेगा, तो इसका अर्थ है कि शरण्य में विश्वास नहीं है। तीसरी बात, हम जिसके शरण होना चाहते हैं उसके सामने किसी भी प्रकार की कोई भी अपनी मांग मत रखें, अपनी कोई मांग बिल्कुल न रहे। ये तीन बातें शरणागत होने वाले में होनी चाहिए। यदि ये तीनों बातें हैं तब अंतःकरण की विशुद्धि हो जाती है। इनके आते ही जितने पाप हमसे बनते हैं वे दूर होने लगते हैं। ये बिल्कुल सैद्धांतिक बात है कि जिस प्रकार एक और दो मिलकर तीन होते हैं, दो और दो मिलकर चार होते हैं, उसी प्रकार जब हम भगवान की शरण में जाना चाहते हैं उसी समय हमारे जीवन में रहने वाले पाप भागना शुरू कर देते हैं, वे रह ही नहीं सकते। जब हमने निश्चय कर लिया कि एकमात्र भगवान ही हमारे शरण्य हैं और हम उनकी शरण में जा रहे हैं, तब जितने भी भोग पदार्थ हैं, जितने भी काम्य पदार्थ हैं, उन सबका आश्रय मन मी पैंसठ सात, जहाँ जे कर्ज नीति आरा पी अठासी पी सीम दुराचार हट गया। ये सिद्धांत है कि हमारे द्वारा जो कुछ भी जब कुछ भी बुराई होती, हम पाप होता है और अनर्थ होता है, तब उसका एकमात्र कारण है भोग कामना, भोगों का आश्रय, भोगों को शरण्यता में विश्वास। संसार के भोग हमें सुख दे देंगे, इस प्रकार की भ्रांत धारणा। ये धारणा जब तक बनी है तब तक मनुष्य बच नहीं सकता अनर्थ से, बच नहीं सकता दुराचार से, और बच नहीं सकता है पाप से। जब इनकी शरण्यता मन से दूर हो गई और एकमात्र भगवान को शरण्य मानकर हम चले चले उनकी ओर, फिर ये हो नहीं सकते।
वल्लभ संप्रदाय का एक बड़ा सुंदर मंत्र है, श्री कृष्ण शरण मम, यह मंत्र ही रह गया है। अब भाव बहुत कम लोगों में है। यह मंत्र कितना सुंदर है कि श्री कृष्ण ही एकमात्र मेरे शरण्य हैं, वही एकमात्र मेरे आश्रय हैं और कोई भी आश्रय नहीं। अन्याश्रयत्व का सर्वथा परित्याग इसमें है। अन्य आश्रय, अन्य देवता का आश्रय, अन्य वस्तु का आश्रय, भोग वस्तु का आश्रय, किसी प्राणी का आश्रय, किसी स्थिति और अवस्था का आश्रय, ये सारे के सारे अन्य आश्रय हैं, दूसरों के आश्रय हैं। जब तक दूसरों का आश्रय है, जब तक भोगाश्रय है, जब तक संसार के पदार्थों और प्राणियों का आश्रय है, तभी तक अंतःकरण अशुद्ध है, तभी तक अंतःकरण में पाप और पाप की भावनाएं उत्पन्न हो सकती हैं। जब अन्याश्रयत्व का त्याग हो गया और एकमात्र भगवान का आश्रय हमारे मन में आ गया, फिर उसके बाद उसी समय से हो ये जितने भी अनर्थ हैं, काम, क्रोध, मोह और लोभ आदि शत्रु, ये सब के सब शत्रु चले जाएंगे, भाग जाएंगे और कहीं रहेंगे भी तो अनुगत होकर रहेंगे, सहायक होकर रहेंगे। फिर एकमात्र कामना मन में होगी कि भगवान की शरण हमें तुरंत प्राप्त हो जाए। एकमात्र क्रोध मन में होगा कि कईयों देर हो रही है, झुंझलाहट अपने पर होगी। भगवान के चिंतन का लोभ होगा कि कईयों कम चिंतन होता है और होना चाहिए। भगवान के सौंदर्य माधुर्य से मोह होगा, उसके देखे बिना चैन नहीं पड़ेगा। भगवान के सेवकत्व का मद होगा। इस प्रकार ये जितने भी अनर्थ हैं वे सब के सब हमारे सहायक बनकर भगवान को ओर जाने वाली हमारी गति में जोर बल देने वाले बन जाएंगे। इसलिए अन्याश्रयत्व का त्याग अंत करण की विशुद्धि में परम सहायक है। काम क्रोधादि का अलग से नाश करने की आवश्यकता नहीं है। जब तक भोगाश्रय है तभी तक काम क्रोध रहेंगे। जब भोगाश्रय ही नहीं है, भोगों से कुछ लेना देना ही नहीं है, तब भोगों की कामना कैसे रहेगी? जो लोग मांसाहारी नहीं है वे कभी मांस की कामना करते हैं क्या? हिंदू मात्र कभी गोमांस नहीं खाता है तो क्या कभी वो गोमांस की कामना करता है? उसके लिए यह बुरी से बुरी चीज है। उसका नाम नहीं लेना चाहता है, सुनना नहीं चाहता है और उसे देखना नहीं चाहता है। इसी प्रकार जब भोगाश्रय नहीं रहेगा तो भोग कामना नहीं रहेगी। भोग कामना नहीं रहेगी तब कामना की पूर्ति न होने पर लगने वाली चोट से होने वाला क्रोध नहीं होगा। क्रोध नहीं रहेगा तो कामना को पूर्ति से होने वाला लोभ नहीं आएगा। काम, क्रोध और लोभ ये तीन प्रबल खल हैं। ये नरक के दरवाजे हैं, ये नहीं रहेंगे तब अंतःकरण विशुद्ध हो जाएगा। अंतःकरण की विशुद्धि के लिए अलग से कुछ करना नहीं पड़ेगा। फिर मन में शरणागति हो गई, यह एक भाव है। दूसरा भाव है कि जो प्राप्त करने की वस्तु है इसी को लेकर सारा प्रपंच चलता है। प्राप्त होने योग्य वस्तु हमारी दृष्टि में क्या है? संसार के भोग। और साधक की दृष्टि में प्राप्त क्या है? भगवान। चैतन्य महाप्रभु ने अपने अष्टक में कुल आठ श्लोक कहे हैं। एक एक श्लोक एक एक साधन का मंत्र है। उन्होंने बहुत सुंदर कहा है, युगायितम निर्मेषेन चक्षुषा प्रावृषायितम शून्यायितम जगत सर्व गोविंद विरहेण में अष्टक सात। इस अष्टक में भगवान को प्राप्त करने वाले की चित्तवृत्ति कैसी होनी चाहिए, भगवान के न आने पर किस प्रकार का जीवन का भाव होना चाहिए, भगवान के विरह में कई स्थिति होनी चाहिए, इसका संकेत है। वे कहते हैं, युगायितम निमेषेन, एक एक निमेष अर्थात आंख की पलक जितनी देर में पड़े उतना समय एक निमेष मेरे लिए एक एक युग हो गया है। और चक्षुषा प्रावृषायितम, मेरी आंखें वर्षा ऋतु बन गई हैं।
निरंतर बरसती रहती हैं तथा शून्यायतम जगत सर्व, सारा जगत मेरे लिए सूना हो गया है। गोविंद विरहेण में, गोविंद के विरह में, गोविंद के वियोग में, भगवान के अमिलन में, प्रेमास्पद की विरह व्यथा में क्या दशा होती है? एक एक निमेष युग के समान व्यतीत होता है, एक निमेष भी सहन नहीं होता है। श्रीमद्भागवत के गोपी गीत में श्री गोपांगनाएं कहती हैं, अटति यद भबाननी कानन त्रुटिर्युगायते त्वाम पश्यताम। श्रीमद्भागवत अक्टूबर इकतीस पंद्रह। जब श्याम सुंदर बन से लौटकर ब्रज में आते हैं उस समय हम उन्हें देखा करती हैं, परंतु बीच में पलकें पड़ जाती हैं। ब्रह्मा ने पलकें क्यों बना दी? विधाता ने बड़ी गलती की जो पलकें बना दी, क्योंकि एक एक पलक पड़ने का समय हमारे लिए एक युग के समान हो जाता है। पल के पड़ने के समय का जो अदर्शन है प्रियतम का, वो अदर्शन हमारे लिए युग के समान हो जाता है, त्रुटिर्युगायते। इस प्रकार जब चित्त में भगवान के अमिलन का उत्ताप संताप जाग उठता है उस समय अंतःकरण में क या अशुद्ध चीज रह सकती है? उस समय क या जगत की वस्तुएं, जगत के प्राणी पदार्थ, जगत के भोग उसके चित्त को खींच सकते हैं? चैतन्य महाप्रभु घर से निकल गए। घर में नवयुवती स्त्री थी जो उनका दूसरा विवाह था, परंतु भगवान के प्रति ऐसी पुकार की हृदय में आग जल उठी। वह आग अब कौन सी दूसरी चीज को रहने देगी? अंतःकरण में भोग, भोगों के दृश्य, भोगों को प्राप्त करने की इच्छा कामना और भोगों की प्रतीक्षा वहीं होती है जहां भोगाश्रय होता है। यहाँ तो हृदय में आग लग गई गोविंद को प्राप्त करने के लिए। इस जलती हुई आग में यदि कहीं कोई भोग का मनोरथ रहा होगा अथवा किसी प्रकार की दूसरी भावना तो वह भस्म हो जाएगा। हम संसार में देखते हैं कि जब किसी एक विषय में हमारा मन अत्यंत लग जाता है और उसको प्राप्त करने में मन अत्यंत आतुर हो उठता है, उस समय क्या मन में कोई और चीज़ रहती है? हम सबका यह अनुभव है। जीवन में जब कभी भी किसी वस्तु के लिए जो नाशवान है, जो प्राप्त होने पर रहेगी नहीं और जो अपूर्ण है, ऐसी वस्तु को प्राप्त करने के लिए हमारे मन में जब एकांत लालसा जाग उठती है, हृदय व्याकुल हो उठता है, उस समय क्या जगत के अन्य पदार्थ याद रहते हैं? क्या जगत का खेल तमाशा हमें अपनी ओर खींच सकता है? क्या जगत का सौंदर्य माधुर्य हमारे मन को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है? कदापि नहीं। मन विशुद्ध हो जाता है एक में लग करके। इसी प्रकार जब भगवान का विरह जाग उठता है तब अंतःकरण विशुद्ध हो जाता है। विरह ही जगाना है साधन के द्वारा और कुछ नहीं करना है। भगवान की प्राप्ति दुर्लभ नहीं है, अपितु भगवान की प्राप्ति के लिए हृदय में संताप का जाग जाना ही दुर्लभ है। ये संताप जब जाग गया, हृदय में इस प्रकार की एक ज्वाला जब जग उठी, जो ज्वाला सारी कामनाओं को, सारी वासनाओं को, सारी स्पृहों को, सारी आकांक्षाओं को और सारी तृष्णाओं को सब प्रकार से निरस्त कर देगी, खा जाएगी, जला देगी, तब अंतःकरण अशुद्ध कहाँ रहेगा? अंतःकरण की अशुद्धि कोई चीज नहीं है यदि उसमें भगवत विरह की आग डाल दी जाए। कुएं में आग डाल दी जाए तो कूड़ा कितनी देर रहेगा? वह कूड़ा आग बन जाएगा। इसी तरह भगवत प्रेम प्राप्ति की, भगवत प्राप्ति की हृदय में आग जला देनी चाहिए।
यही परम साधन है और यह आग जल सकती है। कैसे? चैतन्य महाप्रभु जैसे, मीरा जैसी, अंडाल जैसी, श्री नरसी मेहता जैसी और श्री गोपांगनाओं जैसी। इन महात्माओं के भावों को समझकर और उनका पदानुसरण करने से अपने आप ये चीज़ हृदय में जाग उठेगी और जागते ही जागते ही क्या इसका आभास आते ही ये मन के जितने भी पाप हैं वे तिलमिला उठेंगे। ये उस हृदय में रह ही नहीं सकते जिस हृदय में भगवान आना चाहते हैं। उस हृदय से ये पहले ही भाग खड़े होंगे। इनको निकालना नहीं पड़ेगा, ये अपने आप निकल जाएंगे। परंतु होनी चाहिए भगवान को, भगवत प्रेम को प्राप्त करने की सच्ची और अदम्य लालसा। यदि उसमें कहीं गड़बड़ी हो, भगवान के नाम पर मन में कहीं भोग हो, भगवान के नाम पर मन में कहीं जगत हो, भगवान के नाम पर यदि किसी प्रकार की भौतिक सुख लालसा हो, तब मामला कठिन है। वहां चीज नहीं बनेगी। जब मन में जगत की ये चीजें नहीं है और भगवान की लालसा जागी, तब भगवान क्या करते हैं? भगवान उस हृदय को अपना निवास स्थान बना लेते हैं। ये पता ही नहीं लगता है कि भगवान है या नहीं। क्यों नहीं लगता है? इसलिए कि जिसको पता लगता है होने का, वो भगवान का बन जाता है। जो चित्त भगवान की अवस्थिति का अनुभव करता है वो चित्त ही अपने पास नहीं रहता है, वो चित्त भगवान की संपत्ति बन जाता है। इसके बाद क्या होता है उसका वर्णन कोई नहीं कर सकता है। जिसे महाभाव कहते हैं वह यही अवस्था है। वैष्णवों ने जिसे महाभाव कहा है वह यही है कि चित्त का सर्वदा और सर्वदा प्रेमास्पद के अधीन हो जाना। चित्त संपत्ति अपनी नहीं रहती है। श्री नारायण स्वामी ने एक पद गाया है, तुम्हें अक्षत गयो मन मेरो कहूं तो था लगाओ। उन्होंने कहा, अरी आंखों, तुम तो पहरेदार थी ना, तुम दोनों पहरे पर बैठी हुई थी और तुम्हारे देखते देखते वह मेरे मन को चुरा ले गया। तुम्हें कुछ तो पता लगाना चाहिए था। अंत में बोले, नारायण मुझे वस्तु न चाहिए, लेवनहार दिखाओ। उन्होंने आंखों से कहा, आंखों सुनो, कोई बात नहीं है, ले गया सो ले गबा। अब मुझे उस वस्तु की आवश्यकता नहीं है, परंतु कौन ले गया है उसे जरा दिखा दो। चित्त का सर्वथा प्रेमास्पद के अधीन हो जाना, प्रेमास्पद की संपत्ति बन जाना, इस अवस्था में चित्त का नाश नहीं होता है। चित्त अचित नहीं होता है, चित्त मरता नहीं है, अपितु भगवत संपत्ति बन जाता है। फिर उस चित्त में भगवान कार्य करते हैं, तब वहां पर क्या होता है? ये जितनी भी भगवान की लीलाएं हैं, जिन लीलाओं को देखकर, सुनकर, पढ़कर हम सुखी होते हैं, कहीं मोहित होते हैं और कहीं जरा संकोच में पड़ जाते हैं कि हमारे भगवान की ऐसी बात, वे लीलाएं प्रत्यक्ष हो जाती हैं। आजकल बहुत अच्छे लोग जो दर्श का परमहित चाहते हैं और जो प्राचीन गौरव को बनाए रखना चाहते हैं, अच्छी नीयत रखते हैं, वे लोग भी जब ऐसी बात को देखते हैं तो कहते हैं कि विदेशी क्या कहेंगे, इसलिए इस बात को क्षेपक बताते हैं। वे कहते हैं कि यह चीज़ तो नहीं थी, ये बाद में जोड़ी गई है, ये हमारा नहीं है, हमारा तो परम पवित्र था। वे विश्वासपूर्वक यह नहीं कहते कि जो था वह है और यह पवित्र है तथा इसके पवित्र होने का भाव ये है। किसी ने मुझसे कहा कि शंकराचार्य आंधी ने पुराणों को रूपक माना है। मैंने कहा रूपक नहीं माना है। उन्होंने सिद्धांत से भले ही कह दिया हो कि ये व्यवहारिक सत्ता की बातें हैं, परंतु व्यवहारिक सत्ता में ये बातें न हुई हों ये कोई भी नहीं कहते हैं। ये रूपक नहीं है, ये सब सत्य हैं।
भगवान की लीलाओं में जो मिलन है, सखाओं से भगवान का मिलन, माताओं से भगवान का मिलन, सखियों से भगवान का मिलन और शत्रुओं से भगवान का मिलन, इसे कुछ लोग कहते हैं कि भगवान के न माता हैं, न पिता हैं, न सखा हैं और न ही शत्रु हैं, तो क्या भगवान दम करते हैं? लोगों को दिखाते हैं? नहीं, इसे हम दम नहीं कह सकते हैं। फिर क्या ये झूठी बात है? ये झूठ भी नहीं है। फिर ये क्या है? ये भगवान की प्रेमाधीनता है, भगवान की भक्तवत्सलता है, भगवान की लीलामयता है। भगवान का यह एक क्रीड़ा सुख है और सत्य है, दम नहीं है। भगवान की लीला सखाओं के साथ होती है, छोटे बच्चों के साथ बालकों जैसी। सखाओं से गले मिलते हैं मित्रों की तरह। अर्जुन के लिए अग्नि और इंद्र से वरदान मांगते हैं कि हमारा प्रेम बढ़ता रहे। भला ये भी कोई बात है कि भगवान कह देते हैं कि पांडवों के बैरी मेरे वैरी और पांडवों के मित्र मेरे मित्र हैं। भगवान में क्या राग द्वेष आ गया? राग द्वेष न हो तो क्या कोई ऐसी बात कह सकता है कि अमुक मेरा वैरी और अमुक मेरा मित्र है? ये क्या बात है? ये राग द्वेष नहीं है, ये भगवान की प्रेमाधीनता है। भगवान का ये बड़ा सुंदर लीला का भाव है। इस लीला में विचित्र विचित्र बातें होती हैं। उन बातों को देख सुनकर बहुत बार लोगों को ऐसा संदेह हो जाता है कि यह भगवान नहीं है, बल्कि कई बार अपने भगवान की बात लोगों से कहने में शर्म मालूम होती है कि भगवान के लिए ऐसी बात कैसे कहें। भगवान ने गोपियों के घरों में जाकर माखन चुराया, ये बात कैसे कहें? भगवान में चोरी की बात कैसे कहें? भगवान सखाओं से लड़ लिए और लड़कर रूठ कर सो गए, यह बात कैसे कहें? एक बार की बात है कि भगवान सखाओं के संग वन में खेल रहे थे। बछड़े अलग चल रहे थे और इधर सब ग्वाल बाल खेल रहे थे। खेल में दो बातों का ध्यान रखा जाता था, ये समझने की बात है। श्री कृष्ण को सुख न हो ऐसी कोई क्रिया सखा नहीं करता था, स्वाभाविक है। यदि गाली भी देता था तो इसलिए कि उन्हें सुख होगा। रूठता भी इसलिए था कि इससे श्री कृष्ण को सुख होगा। धक्के भी देता था तो इसलिए कि इसे सुख होगा, न कि अपने सुख के लिए। एक बार खेलते हुए इनके मन में सोने की इच्छा हुई। सखाओं ने पत्ते की शैया बना दी और शैया पर भगवान सो गए। श्रीदम ने कहा, मेरी जांघ पर सिर रखकर सो जाओ। उन्होंने कहा, नहीं, पत्थर पर सिर रख लेते हैं। फिर श्रीदम ने कहा, नहीं, पत्थर कठोर हैं, मेरी जांघ पर सिर रखकर सो जाओ। उसने अपनी जांघ पर सिर रखकर सुला दिया। कुछ साथी बच्चे चरण दबाने लगे, कुछ पत्ते लेकर हवा करने लगे, कुछ ठंडा ठंडा जल लाए और उसमें कपड़ा भिगोकर इस प्रकार करने लगे कि महीन महीन ठंडी बूंदें श्याम सुंदर प्याय दुपकोयु जफ व चाय ऊंची ऊन पाँच सौ तैंतालीस ऊंचाई दाहचित शून्य दशमलव शून्य थी, लू चल रही थी। इस प्रकार बड़ी सुंदर सेबचा हो रही है। ये सेबानंद लेते हुए श्री कृष्ण के मन में एक बात आई कि इसमें तो बड़ा सुख मिला, अब इसकी वाम दिशा में इन सखाओं को भी सुख मिलना चाहिए, तो हम इनसे लड़ लें, सेवा करने वाले से लड़ लें, खेल खेल में हम इनसे लड़ लें, फिर ये रूठ जाएंगे, तब हम इनको मनाएंगे, फिर इन्हें आनंद आएगा। ये संकल्प भगवान ने किया। अब इसमें बुद्धिबी लोग सोचेंगे कि ये कैसे भगवान की जो दार्शनिक बातें नहीं सोचते, सृष्टि की क्रिया नहीं सोचते, जगत क्या है, ब्रह्म क्या है यह नहीं सोचते। जो अपने स्वरूप में नित्य स्थित है, जो स्वरूप से कभी विचलित नहीं होते, वे भगवान भला ऐसी बात कैसे सोचेंगे? परंतु इन्हीं बातों में तो भला है, आनंद है, मजा है, वे तत्व की बातें दूसरी हैं।
भगवान के मन में संकल्प आते ही क्रिया शुरू हो गई। यहाँ उल्टी चीज है, सेवा करने वाले का उपकार मानना तो दूर रहा, सेवा करने वाले को धन्यवाद देना तो दूर रहा, उल्टे उन्हीं से लड़ने लगे। बुद्धिवादी कहेंगे भगवान में ये क्या है, यह कोई सीखने वाली बात है, यह आदर्श नहीं है। यहाँ तो आदर्श की बात ही नहीं है। ये लोक संग्रही भगवान जो हैं वे कुछ अलग हैं। यहाँ तो खेलने वाले भगवान हैं। फिर इन्होंने क्या किया कि जिस श्रीडम ने अपनी जांच पर इनका सिर रखकर सुलाया था उससे पहले बिगड़े। उन्होंने रोषपूर्वक कहा, श्रीडम तुम्हारी जांघ ऊंची है, मेरा सिर दुखने लगा, यहाँ से हटो। उसने कहा, भैया मेरी जांघ ऊंची नहीं है और बड़ी मुलायम है, तुम थोड़ा सिर नीचे कर लो। श्री कृष्ण ने कहा, नहीं नहीं, तुम यहाँ से भागो। उसे भगा दिया। अब जो बेचारा पंखा झल रहा था उससे कहा, ये तुम क्या कर रहे हो? ये जो पत्तों से पंखा झल रहा, यह पत्ता आकर मर शरीर में लगत है, यह मुझ अच्छा नहीं लग रहा है, तुम यहाँ से जाओ। उसे भी भगा दिया। जो पैर दबा रहे थे उनसे कहा, तुम्हारे हाथ बड़े कठोर हैं, इनसे मेरा चरण दबाते हो तो मुझे दर्द होता है, तुम भी भाग जाओ यहाँ से। और पानी की फुहारें डालने वालों से कहा, यहाँ मैं आराम से सो रहा हूँ, क्या तुम मुझे भिगोना चाहते हो? चले जाओ यहाँ से। अब चारों रूठ गए और बोले, हम तुमसे नहीं बोलेंगे, अब से हमारी तुम्हारी कुट्टी। वे अलग जाकर बैठ गए और शेष सखाओं को बुलाकर कहा, आज से सभी श्री कृष्ण का बहिष्कार कर दें, हम लोगों का अपना अलग दल रहेगा। ये तो सेवा करने वाले के साथ उल्टा व्यवहार करता है। सखा रूठ गए तो थोड़ी देर तक तो इन्होंने धैर्य रखा, फिर उनसे रहा न जाए। अब मनाए कैसे? थोड़ा रुककर उनके सामने गए और बोले, भैया मुझसे भूल हो गई, उस समय मैं नींद से उठा और गर्मी लग रही थी, मुझसे भूल हो गई, तुम सब मान जाओ। सबका मनुहार करने लगे, लेकिन कोई माना नहीं। सब एकदम रूठ गए थे और तय कर लिया था कि आज इसको ठीक करना है। लेकिन श्री कृष्ण के मन में था कि इन्हें दुहक न हो। दोनों के मन में एक ही चीज है कि इन्हें दुहक न हो, इन्हें सुख मिले। तत्सुख सुखित्वम, नारद भक्ति सूत्र 24। श्री कृष्ण ने सखाओं को बहुत मनाया, बहुत मनाया, उनके पैर दबाए, हाथ दबाए और कहा, भैया अब ऐसा नहीं करूंगा। परंतु वे मानने के लिए तैयार नहीं हुए। जब वे नहीं माने तब श्री कृष्ण ने उन्हें मनाने का दूसरा उपाय सोचा। वे उनसे अलग दूर जाकर लगे जोर जोर से रोने। बोले, अरे बिच्छू काट लिया, बिच्छू काट लिया। अब सभी सखा बोले, अरे श्री कृष्ण को बिच्छू काट लिया, दौड़ो। अब किसी के मन में धैर्य नहीं रहा और सभी सखा दौड़कर श्री कृष्ण के पास पहुंचे। बोले, अरे हम तो बड़े पापी हैं, दुरात्मा हैं, ये तो हमें मनाने आया था, यदि हम मान गए होते तब ये कईयों रूठता और फिर इसे बिच्छू कईयों काटता, ये हमारी ही नालायकी है। हे विष्णु भगवान, हे नारायण, हमारे कन्हैया को जल्दी आराम दो। श्री कृष्ण ने कहा, इस प्रकार नहीं, तुम सब आओ और आकर मेरे पैर पर हाथ फिराओ, जल छिड़को, हवा के लिए पंखा चलाओ और श्रोदाम आकर अपनी जांघ पर मुझे सुलाए, तब आराम होगा। सभी ने वैसा ही किया। वही पूर्व का दृश्य फिर उपस्थित हो गया, ज्यों का त्यों। उन्हें आराम तो होना ही था। इस लीला में कोई दार्शनिक तत्व देखें, तत्ववेत्ता तत्व खोजे तो वह कहेगा कि व्यर्थ का समय खोया, इससे क्या कोई लाभ हुआ? लेकिन ये लीलानंद है। एक होता है उपयोगितावाद, आज का युग उपयोगितावादी है। माता पिता बूढ़े हो जाए तो कहेंगे कि अब ये उपयोगी नहीं है।
सर्वोच्च न्यायालय ने गोहत्याकांड में एक फैसला दिया है। उस निर्णय में कहा गया है कि गोहत्या नहीं होनी चाहिए। गोहत्या करने का मुसलमानों का कोई अधिकार नहीं है, परंतु जो अनुपयोगी पशु बैल सांड हैं उन्हें काटने में कोई हर्ज नहीं है। ये है उपयोगितावाद। यही बात आज के हमारे अर्थशास्त्री कहते हैं कि इतनी गायें जो सरप्लस सात डॉलर शून्य सतहत्तर हैं, जो काम की नहीं हैं, जो निकम्मी हैं, उन्हें काट डालना चाहिए, कईयों की वे उपयोगी नहीं हैं। इसी प्रकार धर्म में भी उपयोगितावाद होता है। लोग कहते हैं कि कौन सा आदर्शवाद ठीक है उसे देखो, किससे लोकापवाद हो रहा है वह देखो, उसे अपनाओ, कौन सी चीज चलने योग्य है वह देखो, यह उपयोगितावाद है। भगवान को लीला में किसी उपयोगितावाद को स्थान नहीं है। वहां तो उपयोगी अनुपयोगी कुछ नहीं है। जो लीला करें, जो खेल खेलें वह उपयोगी और जो न खेलें वो सब अनुपयोगी है। वहां तो एक ही चीज है। इसलिए जहां पर खेल का, भगवान का साम्राज्य है, वहां केवल लीला की प्रधानता है, आदर्श की नहीं। और लीला का अनुकरण कोई कर नहीं सकता तथा करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि यह आदर्श नहीं है, ये लीलानंद है। महान लीला का एक परम मधुर स्रोत है, जहां समस्त कामनाओं वासनाओं का जड़ समेत दग्ध हो जाना होता है, तब इन चीजों का उद्भव होता है। फिर यहाँ कुछ शेष नहीं रहता है, इसलिए ये कामना वालों के लिए आदर्श नहीं है। जिस प्रकार श्री कृष्ण सखाओं के साथ खेल में कभी रूठ जाते हैं, कभी उन्हें मनाते हैं, उनका मनोहार करते हैं, उसी प्रकार निकुंज लीला में ये क्रिया अनवरत चलती है। एक बार श्री कृष्ण के मन में आया कि आज मेरा तिरस्कार हो तब आनंद आए। फिर ऐसी लीला के लिए कुछ व्यवस्था हो गई। श्री राधिका जी ने निकुंज के द्वार पर सखियों को बैठा दिया और कह दिया, खबरदार, आज यदि श्याम सुंदर यहाँ आ गया तो तुम लोगों की खबर ली जाएगी, उसे यहाँ आते ही भगा दो। सखी श्याम न आने पाए, बस पहरा बैठ गया। श्री कृष्ण अंदर निकुंज में नहीं जा पाए। बहुत चिरौरी की, विनती की, खुशामद की, तब कहीं मान भंग हुआ। ये क या चीज है? ये क या भगवान को पूजा की पद्धति है या आराधना है अथवा कोई आदर्श है तथा किसी भले आदमी का कार्य है? फिर क या है? ये लीलानंद है। इसलिए दो चीजों को सामने रखना है। भगवान की लीलाओं में यदि प्रवेश करें तो वहां पर मन को विशुद्ध करके जाए। लीला को देखें, लीला को समझें और लीला को सुनें, परंतु नकल न करें। नकल करनी है आदर्श की, भगवान की लीलाओं की नकल नहीं करनी है। लीला कभी आदर्श नहीं देती है। आदर्श देते हैं वचन। भगवान के वचनों का पालन करें। भगवान जहां जहां जो कुछ वचन कहते हैं उनका पालन करना चाहिए। लीला तो आनंद के लिए है। जिनके नेत्रों में भगवान ने शुभ दृष्टि दे दी, जिन पर भगवान ने कृपा कर दी, जिनके नेत्रों में प्रेम की दिव्य दृष्टि आ गई, वे लीलाओं को देखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे और आनंद मनाएंगे। वे लीलारत होंगे। ये प्रत्येक के लिए नहीं है, लेकिन जहां आदर्श है वहां पर सारी चीजों को मानना है और आदर्श मानने की अधिक आवश्यकता है। श्री कृष्ण को श्रीमद् भागवत में हम कई रूपों में देखते हैं। एक श्री कृष्ण हैं जो सुबह तीन बजे उठते हैं और उठते ही ब्रह्म का ध्यान करते हैं, भगवान का ध्यान करते हैं। ध्यान करके शौच स्नानादि करते हैं, फिर संध्या करते हैं, अग्निहोत्र करते हैं, तर्पण करते हैं।
पिता माता को प्रणाम करते हैं, प्रतिदिन गोदान करते हैं। इस प्रकार अपने समस्त कर्मों से निवृत्त होकर फिर राजसभा में जाकर राज्य कार्य करते हैं। इस प्रकार का आदर्श भगवान का है। एक भगवान वे हैं जो अर्जुन का रथ हाँकते हैं। एक भगवान वे हैं जो अत्यंत दरिद्र, समाज में जिसका कोई मान नहीं है, जिसका शरीर जीर्ण शीर्ण है, जिसकी हड्डियां पसलियां बाहर निकली हुई हैं, जो मैला कुचैला कपड़ा पहने हुए हैं, जिसके शरीर पर तमाम धूल पड़ी है, जिसके पैरों में बिवाइयां फटी हैं और कांटे चुभे हैं, इस प्रकार के दरिद्र को जब श्री कृष्ण देखते हैं तो राजमार्ग पर, घर के अंदर नहीं, उसे हृदय से लगा लेते हैं। ये भी श्री कृष्ण का एक स्वरूप है। एक श्री कृष्ण सबसे ऊपर सिंहासन पर बैठ जाते हैं, महर्षि व्यास से भी ऊपर, पितामह भीष्म, सारे ऋषियों और उग्रसेन तथा वसुदेव से भी ऊपर, और ललकार कर कहते हैं मेरी पूजा करो, और कोई भी इस पूजा में दखल देने वाला हो तो उठे। पांडव पूजा करते हैं और कोई तो नहीं, परंतु शिशुपाल बोला, परंतु शिशुपाल वहीं भगवान के चरणों में समा गया। एक भगवान ये हैं। भगवान के अनेकों विचित्र रूप हैं। जहाँ जिस प्रकार का रूप वहाँ उसी प्रकार का भगवान का खेल है। कहीं परम आदर्श है। गीता में भगवान के दो रूप हैं। एक जगह भगवान कहते हैं कि मैं स्वयं कर्म करता हूँ, नान्वाप्तम वाप्तव्यम वर्त एव चर कर्मणि, गीता तीन बटा बाईस। उन्होंने कहा मुझे कुछ प्राप्त करना नहीं है, फिर भी मैं कर्म करता हूँ। क्यों करता हूँ? इसलिए कि यदि मैं कर्म न करूँ तो ये सब मनुष्य नष्ट भ्रष्ट हो जाए और मैं संकर्ता का करने वाला हूँ तथा इस समस्त प्रजा को नष्ट करने वाला बन उत्सी देवरी में लोका न कुर्या कर्म चेधम सड्डरश्च कर्ता स्थामुपहन्यामि महाप्रजा, गीता तीन बटा चौबीस। और एक जगह कहते हैं सर्वधर्मापरित्यज्य, गीता अठारह बटा छियासठ। ये क्या है? स्वयं तो कर्म करें और दूसरों को कहें कि सब धर्म छोड़ दो। दो प्रकार का मंच उनसठ हजार अठहत्तर है। जिस मंच से त्याग की, सब प्रकार के आश्रयों के त्याग की बात है, वह शरणागति का मंच है। और जहां सभी कर्मों को विधिवत करने की बात है वहां लोक संग्रह का मंच है। जैसा मंच और जैसा स्वांग वैसा नाच। जस नाचिए तस काचिए काछा, जिस प्रकार का नाच होगा उसी प्रकार का स्वांग होगा। जहां प्रेम का स्वांग भगवान का होता है, ब्रज का स्वांग यह इसीलिए बड़ा मधुर होता है। इसमें आदर्श की भावना नहीं है, इसमें लीलानंद की भावना है। लीलानंद की भावना में जब साधक भगवान को प्राप्त कर लेता है तब वे लीला विहारी भगवान होते हैं। लीला विहारी भगवान दूसरे हैं, इसीलिए लीला विहार के तारतम्य से भगवान के स्वरूप में अंतर की भक्तों ने कल्पना की है। वस्तुतः स्वरूप में कोई अंतर नहीं पड़ता है, परंतु कहते हैं कि जितना खुलकर ये ब्रज में खेले उतना मथुरा में नहीं खेले, और जितना मथुरा में खेले उतना द्वारिका में नहीं खेले। द्वारिका में भगवान दरबार के वेश में हैं, बिल्कुल दरबारी हैं। मथुरा में दोनों हैं, मिले जुले हैं, और ब्रज में केवल ब्रजविहारी हैं, अरण्य विहारी हैं, वहां पर राजदरबारी नहीं हैं। इसीलिए कहा है कि यहाँ जब खुलकर पूर्णरूपेण खेले तो यहाँ पूर्णतम है, और जहाँ मध्य के खेल खेले वहाँ पूर्णतर तथा जहाँ समझकर खेले वहाँ पूर्णतम है। अतएव ये पूर्णता, पूर्णतरता और पूर्णतमता कोई वास्तविक भेद नहीं है।
ये लीला के भेद से इस प्रकार की भक्तों की कल्पना है जो वास्तविक है। भगवान के साथ जिनको खेलना हो वे तो लीला विहारी भगवान का ध्यान करें और भगवान के साथ जिन लोगों को सब प्रकार का सुंदर समुचित कर्म करते हुए आसक्ति रहित होकर जगत की सेवा करनी हो वे तोलमित्र कपाण्य पार्थसारथी भगवान का स्मरण करें। वहां भगवान कहते हैं, देखो मैं भी कर्म करता हूँ, इसलिए अर्जुन तुम भी कर्म करो, लड़ो परंतु लड़ो मेरे लिए, युद्ध करो परंतु करो मेरे लिए। और जिनको भगवान के त्यागी वेश का ध्यान करना है, भगवान ने कई जगह तपस्या की है, वर्षों तक भगवान ने तपस्या की है, वे तपोरूप भगवान का ध्यान करें। भगवान एक ही हैं, परंतु अपनी रुचि के अनुसार भिन्न भिन्न प्रकार से भगवान की उपासना, भगवान का चिंतन, भगवान का आराधन और भगवान का ध्यान होता है। इसलिए जिस प्रकार का आराधन अपने को इष्ट हो उसी प्रकार का भगवान का स्वरूप हो। स्वरूप अलग अलग होने पर भी एक हैं। सुतीक्षा जी के चरित्र में देखिए, वे राजा राम का ध्यान करते हैं, वनवासी राम का नहीं। भगवान शंकर को देखिए, उनके इष्ट बालक राम हैं। काकभूषुंडी जी के इष्ट छोटे से बालक राम हैं। इस प्रकार राम एक ही हैं। काकभूषुंडी जी ने ये कभी नहीं चाहा कि वे दरबार में बैठे राम की उपासना करें। उन्होंने कहा कि इसी में बहुत आनंद है। वे जब जब बालरूप लीला करते हैं तब तब मैं कौवा होकर पीछे पीछे दौड़ता हूँ। वे मुझे प्रिवा दिखाते हैं और जब वे पास आते हैं तो मैं भाग जाता हूँ। ये बड़ा लीला आनंद है, बस यही चाहिए। हमारे रामाजी महाराज जो डा शून्य राजेंद्र बाबू के गुरु थे, वे राम विवाह के आगे की रामायण नहीं सुनते थे। वे दूल्हा राम से आगे रामचरितमानस नहीं सुनते थे और नहीं पढ़ते थे। वे कहते थे कि जो राम वनवास में जाएं वह तो सहन नहीं होता है। राम का वनगमन उन्हें सहन नहीं होता था। यह उनका भाव था। उन्हें यदि कोई दूल्हा दिखाई देता तो वे उसमें राम भावना करते और उसके पीछे दौड़ते तथा छत्र लेकर खड़े हो जाते, चंवर डुलाने लगते। रामाजी महाराज बहुत बड़े महात्मा थे। एक महात्मा जी थे, वे अपने को जानकी जी का भाई मानते थे। वे अयोध्या में पानी नहीं पीते थे। अयोध्या से बाहर निकलकर पानी पीते कि बहन के घर कैसे पानी पिए। अपना अपना भाव है। प्रयागदास जी अपने को राम का साला कहते थे। नीम के नीचे खाट बिछी है, खाट के नीचे करवा। प्रयागदास अलमरस्ता सोए राम लला के सरवा। इस प्रकार के महात्मा हुए हैं, इसलिए उनके साथ भगवान का वही बर्ताव होता है। अतएव जिस प्रकार का हमारा भाव उसी प्रकार के हमारे भगवान। इसमें उनको आनंद आता है, मजा आता है। भगवान के साथ कोई संबंध जोड़कर आप भक्ति करें तो उसमें एक विशेष आनंद आएगा, नहीं तो साधारण भक्ति तो है ही। और कोई यह न समझ ले कि उसमें सदाचार का कोई विरोध है। जहां भगवान की भक्ति है वहां जगत से अनुरक्ति है नहीं, और जहां जगत की अनुरक्ति नहीं है वहां सदाचार कहां से आएगा। ये कदाचार, अनाचार, भ्रष्टाचार और व्यभिचार वहीं आते हैं जहां हृदय में भगवान नहीं है, चाहे वह अपने को कुछ भी माने।
और जब हृदय में भगवान आ गए उसके बाद ये अनाचार, कदाचार, भ्रष्टाचार, अत्याचार और व्यभिचार आ ही नहीं सकते। वहां तो केवल प्रेमाचार होगा, भगवदाचार होगा, शुद्धाचार होगा। वहां और कोई आचार नहीं आएगा। वहां अचार खटाई जैसी सड़ी चीज नहीं आएगी। वहां तो बिल्कुल निखालिस माधुर्य आएगा, विशुद्ध माधुर्य। विशुद्ध माधुर्य का अर्थ है काम क्रोधादि जहर से रहित परम पवित्र प्रेम। जिस प्रेम में, जिस भक्ति में, जिस ज्ञान में और जिस कर्म में भगवान नहीं है और जिसमें काम का मिश्रण है वह कभी मधुर नहीं होगा। मधुरता की यह परिभाषा याद रखें। जिस माधुर्य में, जिस भगवत प्रेम में काम का विष बिल्कुल नहीं है वो मधुर है। और जहाँ काम का विष मिश्रित है वहाँ उसका नाम हम कितना ही मधुर रखें, उसका नाम हम कितना भी प्रेम रखें, परंतु वह प्रेम नहीं काम है। ये काम और प्रेम का महान अंतर है। कोई चाहते हैं कि हम प्रेम करें और मुझसे वे प्रेम करें और हम उनसे कुछ सुख चाहते हैं तो नाम चाहे प्रेम हो परंतु वह काम हो गया। और हम उनको सुख देना चाहते हैं, हमारे मन में कामना है कि वे सुखी रहें और हम उनसे कुछ नहीं चाहते हैं, भले ही इसका नाम काम हो परंतु ये प्रेम है। पप्रेमे गोप्रमाना काम इत्यगमत प्रथाम गौतमीय तंत्र। अर्थात गोपियों के प्रेम का नाम काम है। काम कयो है? गोपी की एक ही कामना है कि श्री कृष्ण सुखी हों, बस इसी काम से गोपियों का हृदय काममय है। उनका जीवन काममय है, कामशून्य नहीं है। परंतु वह काम क्या है? वह काम एक ही है, श्री कृष्ण भगवानु हमारे प्रेमास्पद नित्य सुखी रहें, चाहे हम किसी भी अवस्था में रहें। ये जो प्रेमास्पद के सुख का काम है यही गोपी जीवन का काम है। इस काम से गोपी जीवन काममय है। ये काममयता ही वास्तविक माधुर्य है और यही उच्च से उच्च उज्ज्वल प्रेम है, क्योंकि इसमें अपने सुख की चाह नहीं है। यह आत्मसुख नहीं है। आप जगत में देख लीजिए, भाइयों में, पड़ोसियों में, गांव में, जहां अपने सुख की चाह न करके उनके सुख की कामना करेंगे तो प्रेम बढ़ जाएगा, सुख बढ़ जाएगा, आपस में एक दूसरे के प्रति प्यार आ जाएगा। और जहां हम ये चाहेंगे कि हम उनसे लेते ही रहें, हम छीनते ही रहें, हमें मिलता रहे और इनको न मिले, वह चाहे अमृत ही हो, तब क्या होगा? द्वेष होगा, संघर्ष होगा तथा लड़ाई होगी। भरत और राम नहीं लड़े, लेकिन कौरव और पांडव लड़े। लक्ष्मण जी को एक बार तैंच आ गया था। वे श्री राम से बोले, महाराज मुझे आज्ञा दीजिए, पिताजी भी बड़े स्त्रैण हैं और यह भरत भी नालायक है। अगर श्री राम हाँ कह दिए होते तो आज यह इतिहास नहीं रहता। श्री राम भरत के पवित्र इतिहास को पढ़कर आज भी हम सब पतित होते हैं कि कितना त्याग है, वह कहाँ रहता। परंतु श्री राम ने कहा, नहीं नहीं, पिताजी को ऐसा मत कहना, कैकेयी माता को दोष मत देना, और भरत में तो कोई दोष है ही नहीं, कल्पना करना भी पाप है। पिताजी भरत को राज्य दे गए हैं, भरत ही राज्य करेंगे, इससे बढ़कर मेरे लिए सुख का या होगा। और भरत कहते हैं, मैं इतना बड़ा पापी हूं कि कहीं मुझे गद्य देने का नाम ले लागे तो पृथ्वी रसातल में चली जाएगी। मैं नशाधम हूँ, राज्य का अनधिकारी हूँ। अब बताइए, दोनों में प्रेम रहा तो किस बात पर रहा? त्याग पर रहा। प्रेम में सुख कामना है, परंतु ये सुख कामना अपने लिए नहीं है। ये जो असली प्रेम है उसे इस भाषा में कहें तो कहेंगे कि यह काममय है, परंतु वह काम क्या है? अपना सुख नहीं, वह काम है प्रेमास्पद का सुख। जिस प्रकार देशभक्त देशहितकामी होता है, गुरुभक्त गुरु हितकामी होता है और पितृभक्त पितृ सुखकामी होता है, इसमें कोई दोष की बात नहीं है। कुछ लोग कहेंगे कि यह कामना छोड़ दो, छोड़ देंगे, परंतु जहां वेद कहते हैं मातृदेवो भव, पितृदेवो भव और आचार्य देवो भव, वहां ये कामना मन में रहेगी ही कि हमारा प्रत्येक कार्य हमारे पिता को सुख पहुंचाए, हमारी प्रत्येक क्रिया हमारी माता का हित करने वाली हो, हमारा प्रत्येक मानस संकल्प हमारे गुरु को सुख पहुंचाने वाला हो। फिर ये कामना क्या कामना है? ये कामना का या काम है? यही कामना तो असली प्रेम है, यही कामना असली भक्ति है और यही कामना सच्चा समर्पण है। इसका नाम चाहे काम हो, परंतु ये प्रेम है। इस प्रेम की प्राप्ति का सरल साधन है शरणागति। शरणागति के साधन में शरण्य के अतिरिक्त किसी भी अन्य में शरण्यता का भाव न होना, भगवान की शरण्यता में पूरा विश्वास और शरण्य से किसी भी प्रकार की कोई भी चाह न रखना, इन बातों का साधक विशेष ध्यान रखते हुए उसकी इच्छा या आज्ञानुसार जीवन बनाए तो आगे चलकर ये भाव उसमें स्वाभाविक हो जाएंगे। और ये भाव जितना जितना बढ़े, साधक उतना ही भगवान की शरण में अग्रसर हो रहा है, ऐसा समझना चाहिए।